अगर Instagram light में camera open करने पर आपके इस तरीके से लिखा आता है allow access to use the Instagram camera यहां से जब हम इस तरीके से camera open करने की try करते हैं और इस तरीके से लिखा आता है कि इन सारे जो है यहां पर बात करें permissions की ज़रुद होगी camera use करने के लिए अगर आप simply यहां से जैसे की microphone के लिए हमने यहां से यहां पर बात करें permission को allow कर दिया है लेकिन काफी लोग don't allow पर यहां पर बात करें click कर देते हैं फिर उनके सामने इस तरीके से लिखा आ सकता है और इसमें not न उपर जाएगे तो यह हट जाएगा और app settings में जाएगे तो इस तरीके से लिखा आ जाएगा तो simple है अगर आप यहां से simply in जो यहां पर दी हुए तीन app permission उनको आप simply यहां से इस तरीके से अगर आप allow कर देते हैं तो आपके यह problem यहां से ही solve हो जाएगी लेकिन अगर आप उसको allow नहीं करते हैं और आपके इस तरीके से settings में जाने का option लिखा आता है तो उसको हम कैसे solve करेगे तो यहां से उसके लिए हम पहले समझते हैं कि क्या होती है यहां पर बात करें permissions और क्यूज़रत होती है permissions की यहां देख सकते हैं कि apps में जब आते हैं और apps में आप जाते हैं यहां पर बात करें permissions और इसमें permission manager में तो यहां देख सकते हैं कि इतनी तरीके की अलग-अलग हो सकती है permissions और कुछ apps को allow क्या होता है इन permission के use का और कुछ को allow नहीं क्या होता है तो इस तरीके से आप यहां पर apps में आकर instagram light में देख सकते हैं कि instagram light app के पर पर्मिशन को अलाव किया हुआ है एप इन्फो जो वहाँ पर भी हमने एप सेटिंग्स में देखा था वहाँ पर भी आ गया था लेकिन इसको पूरा समझने के लिए कि यह प्रॉब्लम क्यों आती है हम यहाँ पर इस तरीके से इसको देख सकते समझ सकते और यहाँ पर ए और फाइल से मीडिया की जो एप पर्मिशन या गैलेरी की है वो तो हमने पहले ही अलाव कर दी थी तो यह इन तीन एप पर्मिशन की जरूरत होती है और यहां से कैमरा ओपन हो जाएगा आपका